दोस्तों, indian ocean में 10 देशों की नेवी की एंट्री हो रही है और ये यूएस के अगुवाई में हो रही है। एक नया जंग होने जा रहा है। हाउतीज ने भी साफ साफ कह दिया है यूएस को कि ये indian ocean तुम्हारा यही ग्रेवयार्ड बनने वाला है। हमारे पास कैपेबिलिटी है कि यूएस के एयरक्राफ्ट कैरियर हो या अन्य डिस्ट्रॉयर, सभी को हम वहीं का वहीं ध्वस्त कर देंगे। और इसके साथ अगर आप वेस्टर्न मीडिया हैंडल्स की बात करें, वेस्टर्न जियोपॉलिटिकल थिंकर्स की बात करें, इसराइल से लेकर यूएस तक भारत को ललकारा जा रहा है। भारत को कहा जा रहा है कि भाई ग्लोबल पावर बनना है कि नहीं तुम्हें, ग्लोबल पावर बनना है तो तुम भी ज्वाइन करो। और इसके साथ एक गेम रचा जा रहा है जिसमें आप देखें तो इंडिया ने बहुत ही स्मार्टली इन सारे वेस्टर्न पावर्स को मैन्यूवर किया है। इंडिया ने साफ साफ यूएस को भी संदेश दे दिया है कि हमें आप यूके या फ्रांस समझने की गलती ना कीजिएगा, हम आपके पपेट नहीं हैं, हम एक इंडिपेंडेंट कंट्री हैं जो कि ग्लोबल एम्बिशंस रखते हैं। कैसे, आइए इसको समझते हैं। तो क्या हुआ है दोस्तों, आइए सबसे पहले आपको बताता हूं। Operation prosperity guardian लॉन्च किया गया है। यूएस ने दोस्तों 10 नेशन फोर्स को बनाया है जो कि Red Sea में हो रहे हाउथी अटैक्स के खिलाफ आवाज उठाएंगे। इतना ही नहीं दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं इसको इंटरनेशनल मीडिया, नेशनल मीडिया, हर जगह इसे कवर किया जा रहा है। तो बहुत ज़रूरी है यहाँ पे इंडिया का पर्सपेक्टिव हम जानें, साथ साथ ये पूरा मामला क्या है इसको भी समझें। तो सबसे पहले दोस्तों आप जैसा देख रहे हैं यहाँ पे this is the Red Sea. Red Sea से आप देखते हैं दोस्तों यहाँ से सुएज कैनाल जाता है और ये फर्दर यूरोप और indian ocean को जोड़ता है, यानी यूरोप और एशिया के बीच में जो ट्रेड होता है वो इसी Red Sea से गुजरता है। Red Sea में अगर आप देखें टुवर्ड्स दी सदर्न टिप, देखिए इसको मैं बहुत ज्यादा जूम किया हूं, यहाँ पे अगर आप देखें तो ये एक छोटा सा स्ट्रेट है, यानी दोनों तरफ लैंड है, पतला सा समुद्र का कॉरिडोर है जिससे जहाज अंदर घुसते हैं और Red Sea में एंटर करते हैं। इसका नाम दोस्तों बाबल मंडैब है और इसी को कहीं ना कहीं अगर आप देखें तो हाउथीज कंट्रोल करना चाह रहे हैं। यहाँ से गुजरने वाले जो जहाज हैं उन पे आए दिन ड्रोन अटैक, मिसाइल अटैक हो रहा है और इसी के खिलाफ यूएस ने एक तुच्छ हाउथीज के खिलाफ 10 देशों के फौज को, नेवी को इकट्ठा किया है। इसमें अगर आप देखें तो पूरे मिडल ईस्ट रीजन से बस एक बहरीन है। बहरीन दोस्तों मैप में भी नहीं दिखता, इतना छोटा सा एक टाइनी कंट्री है। इसके सिवा यहाँ से अगर आप देखें तो यूएस का है ना जिगरी पिट्टू कनाडा आ गया है। इसके साथ अगर आप देखें तो France, Italy, Netherlands, Norway, Seychelles, Spain, UK और यूएस ने मिलके ये अगर आप देखें तो coalition बनाया है और ये ऑपरेशन का नाम है प्रॉस्पेरिटी गार्डियन। इसके कारण जो रहा दोस्तों, जो हाउथीज हैं उन्होंने ड्रोन और मिसाइल अटैक किया है, वो सारे जहाज जो कि जा रहे हैं Red Sea से होते हुए, और अटैक करने के पीछे उन्होंने यही कारण बताया कि भाई देखो तुम जो कर रहे हो गाजा में वो बड़ा गलत है, तो उसके खिलाफ वो एक प्रोटेस्ट कर रहे हैं और सारे शिप्स को अटैक कर रहे हैं। रिसेंटली अगर आप देखें तो नॉर्वेजियन ओन्ड स्वान अटलांटिक की बात करें, एमएससी क्लारा की बात करें, तो उनके जहाज़ों पर अटैक हुआ नेवल ड्रोन से। जाहिर सी बात है दोस्तों, ये कहे कि हम तो गाजा के साथ सॉलिडारिटी शो कर रहे हैं, लेकिन स्वान अटलांटिक ने कहा कि भाई देखो ये जो जहाज जिसको आपने अटैक किया, इसमें केमिकल टैंकर था, ये इसका इसराइल से कोई लेना देना ही नहीं था, ये तो एक सिंगापुरियन फर्म मैनेज कर रही थी, फिर भी आपने उस पर अटैक किया है। अब तक अगर आप देखें दोस्तों तो इस इलाके में बारह शिपिंग कंपनीज ने कह दिया है साफ साफ कि भाई हम रेड सी से नहीं गुजरेंगे, जिसमें इटालियन स्विस जाइंट है, मेडिटेरेनियन शिपिंग कंपनी, फ्रांस की सीएमए है, डेनमार्क की एपी है, मॉलर मर्स्क आप देखें तो डेनमार्क की मॉलर मर्स्क है। ये सभी ने कह दिया कि हम तो अपना रेड सी का रास्ता अब त्याग रहे हैं। जाहिर सी बात है दोस्तों, इटली, फ्रांस, डेनमार्क, इनका जो शिपिंग का बिजनेस है वो ठप हो रहा है, तो वो तो इसके खिलाफ आवाज उठाएंगे और हाउथी अटैक्स का वो जवाब देने के लिए पेट्रोल फोर्सेस को ज्वाइन करेंगे। पर अब दोस्तों यहाँ पे रेड सी का सिग्निफिकेंस आपको बता देता हूं, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। S and P global market intelligence की अगर हम बात करें तो 21.5% ऑफ यूरोप का जो रिफाइंड ऑयल है, है ना, यानी कि जो पेट्रोल डीजल बन चुका है, वो अगर आप देखें तो रेड सी से ही गुजरता है। क्रूड ऑयल इंपोर्ट्स की बात करें तो तेरह प्रतिशत यूरोप का क्रूड ऑयल रेड सी से ही गुजरता है। बारह percent of global sea borne cargo Red Sea से ही जाता है। फोर्टी परसेंट ऑफ एशिया का जो ट्रेड यूरोप के साथ होता है वो रेड सी से ही होता है। तो रेड सी जैसा आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये एक कॉरिडोर है जो indian ocean को मेडिटेरेनियन सी से जोड़ता है, यानी कि आप समझ सकते हैं इसको, ये कहीं ना कहीं एशिया को यूरोप से जोड़ता है और उसी को इन हाउथियों ने इन हाउथियों ने पकड़ के रखा है। दोस्तों ये जरा यमन का मैप देखिए, यहाँ पे आप डेमोग्राफी देख रहे हैं, जो हरे रंग में आप देख रहे हैं ये सभी के सभी सुन्नीज हैं। इसके सिवा ये जो आप ब्राउन कलर में देख रहे हैं यहाँ पे, ये शिया हैं, ये जाइदी सेक्ट से आते हैं। इसके सिवा कुछ शिया यहाँ पे जो डार्क ब्राउन कलर में छोटा सा ही आप देख रहे हैं यहाँ पे, ये इस्माइली सेक्ट, सेक्ट के शिया हैं। तो सना यमन का कैपिटल है, जो कि आप देख सकते हैं दोस्तों पुराने टाइम से रहा है, रिच रहा है। ये सभी अगर आप देखें तो शिया कंट्रोल के इलाके रहे हैं। अब यहां पर हुआ क्या दोस्तों, आपको कहानी बता देता हूं। लेट नाइनटीन नाइंटीज़ की बात है। हाउथी फैमिली हुआ करती थी नॉर्दर्न पार्ट ऑफ यमन में। ये अगर आप देखें तो जाइदी सेक्ट ऑफ शिया इस्लाम को बिलोंग करती थी और इनके मन में रोष था। इन्होंने कहा कि भाई देखो हमारे दादा परदादा तो यमन को रूल किया करते थे, लेकिन आज के टाइम में यमन का सबसे गरीब पिछड़ा हुआ इलाका यही वाला रह गया है जहां पे शियाज रहते हैं। और उन्होंने कहा ये इसलिए हो रहा है क्योंकि जो सुन्नी यमन है, जो कि रूलिंग पार्टी सुन्नी की थी, वो हमारे साथ ज्यादती करती है। और इसके बाद अगर आप देखें तो एक सिविल वॉर टाइप शुरू हो जाता है, गवर्नमेंट से जो फ्रिक्शन है वो बढ़ने लग जाता है, गुरिल्ला वॉरफेयर होता है, यमन की नेशनल आर्मी को टारगेट किया जाता है, बॉर्डर कन्फ्लिक्ट भी होता है सऊदी अरेबिया के साथ। ये पावर स्ट्रगल चलता रहता है। दो हज़ार चौदह आते आते ये तेजी से बढ़ने लगता है और येमेन वॉर का रूप ले लेता है, जिसमें जो हाउतीज हैं, जो कि शिया हैं, ये अगर आप देखें तो सना कैप्चर कर लेते हैं और इसके साथ कैपिटल गिर जाता है। और इसके साथ अगर आप देखें तो इनका जो पावर है वो बढ़ता जाता है और जाहिर सी बात है उनके ही सऊदी अरेबिया का ही यहाँ पे बॉर्डर है और उसमें अगर शिया पावरफुल हो जाए, ये हाउथीज पावरफुल हो जाएं, जिनको ईरान आइडियोलॉजिकल सपोर्ट करता है, वो यमन में भी ईरान जैसा ही अगर आप देखें तो एक प्रकार का सरकार बनाना चाहते हैं जिसमें थियोक्रेसी होगी, जो मौलाना है वो सुप्रीम लीडर बनेगा और जो हाउथीज हैं वो वही मौलाना ही हैं सारे के सारे, तो वो सुप्रीम लीडर बनेंगे और ईरान टाइप की गवर्नमेंट को मिमिक करेंगे। कहीं ना कहीं सऊदी को डर होने लगता है, यूएई को डर होने लगता है कि उनके बैकयार्ड में एक शिया पावर आने वाला है और इसके खिलाफ फिर वो डायरेक्ट इंटरवीन कर जाते हैं 2015 में। सऊदी, यूएई और बाकी इनके जो वेस्टर्न पार्टनर्स हैं ये मिलके हाउथीज के खिलाफ बॉम्बिंग शुरू कर देते हैं। तब से ये जंग चलती आ रही है। इनके पिता हुआ करते थे अब्दुल मलिक बदरुद्दीन अल हाउथी, जो कि इस लीडर को नाइनटीन नाइंटीज़ में रिवाइव किए थे इस मूवमेंट को, और अब इनके बेटे ये संभालते हैं। तो ये पूरी कहानी है। आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे सिविल वॉर चल रहा है। यहाँ पे ये जो आप पिंक कलर में इलाका देख रहे हैं यमन का मेजर हिस्सा है, ये गवर्नमेंट ऑफ यमन के कंट्रोल में है। इसके सिवा ये जो ग्रीन कलर में आप हिस्सा देख रहे हैं ये हाउथीज के द्वारा कंट्रोल्ड है। ये जो येलो कलर में आप देख रहे हैं दोस्तों ये यूएई के द्वारा बैक्ड है, सदर्न ट्रांजिशनल काउंसिल उसके द्वारा कंट्रोल्ड है। और बीच बीच में व्हाइट स्पॉट्स भी आप देखेंगे जहां पे आपको अलकायदा कंट्रोल्ड इलाके दिखेंगे। तो यहां पर दोस्तों देखने वाली बात क्या है, सऊदी और यूएई में भी एक रिफ्ट आ गई है। हुआ यूं दोस्तों, स्टार्टिंग में 2015 में जब वेस्टर्न इंटरवेंशन होता है, सऊदी यूएई मिलके हाउथीज के खिलाफ बॉम्बिंग करते हैं। लेकिन अब सवाल उठने लगा, कुछ साल बीत गए, पोस्ट वॉर यमन कैसा हो, और उसको लेके सऊदी और यमन, सऊदी और यूएई में कंफ्लिक्ट हो रहा है। सऊदी कहते हैं कि यमन जैसा है वैसा का वैसा ही रहेगा, जो गवर्नमेंट ऑफ यमन जो, जो पिंक कलर में आप देख रहे हैं यही यमन रूल करेंगे। वहीं अगर आप ये येलो कलर वाले देखें, सदर्न ट्रांजिशनल काउंसिल, इनका कहना है कि भाई पोस्ट वॉर यमन में ये जो दक्षिण वाला यमन है इसको एक अलग देश बनाया जाए। यूएई इनको बैक कर रहा है, वो कह रहा है कि red sea को सेफ रखना है तो इस प्रकार का एक हमें ग्रुप लाना है। ये UAE back southern transitional council अगर आप देखें तो थोड़ा सेक्युलर आइडेंटिटी रखता है। ये बेसिकली क्या है दोस्तों, यहाँ के जो पांच गवर्नर्स हैं उनके, उन्होंने मिलके अपना coalition बनाया है जिसको यूएई बैक कर रहा है। तो यूएई और सऊदी में भी यहाँ पे आपको रिफ्ट देखने मिलेगा इस पूरी कहानी में। तो दोस्तों अब जब आप समझ गए हैं हुआ क्या है, प्रॉब्लम क्या है, तो आइए अब, अब के न्यूज को समझते हैं। तो दोस्तों हुआ यूं है दोस्तों, red sea में पेट्रोल फोर्सेस बनाया गया है। दस देश हैं जैसा मैंने आपको बताया, Bahrain, Canada, France, Italy, Netherlands, Norway, Seychelles, Spain, UK, US. लेकिन देखने वाली बात क्या है, इजिप्ट जॉर्डन जो कि सबसे ज्यादा रेड सी पर निर्भर करते हैं वो इसका हिस्सा नहीं है। तो बहुत बड़े-बड़े मिसेज हैं जो इस ग्रुप में आपको नाम नहीं दिख रहा। आप सबसे पहले नेटो नेशन की बात करें तो तुर्की नहीं है, वो समझ आता है तुर्की इसमें कभी भी नहीं आएगा। तुर्की कहीं ना कहीं आप समझ रहे हैं वो तो चाह रहा है कि एंटी इसराइल जो प्रोटेस्ट है उसको तेजी से आगे बढ़ा रहा है, तो वो नहीं चाहेगा इस प्रकार का मूवमेंट में जाए जो कि गाजा के साथ सॉलिडारिटी जो शो कर रहे हैं उनके खिलाफ वो आवाज उठाए, तो इस्लामिक दुनिया का लीडर कैसे बनेगा, तो वो तो हाउथीज के खिलाफ नहीं आने वाला। लेकिन ग्रीस नहीं है। ग्रीस दोस्तों आप अगर देखें जो सबसे ज्यादा दुनिया की जो शिपिंग लाइंस है, शिपिंग कंपनीज हैं, वो ग्रीस की है। तो ग्रीस की शिपिंग कंपनीज इंपैक्टेड हैं, तो वो इसमें नहीं आ रहा, तो ये काफी कुछ बता रहा है। इसके सिवा बेल्जियम नहीं है, डेनमार्क नहीं है, पोर्टुगल नहीं है, रोमानिया नहीं है, ये भी इसका हिस्सा नहीं है। पूरे मिडल ईस्ट की बात करें तो बस और बस बहरीन है, इजिप्ट नहीं है। इजिप्ट अगर आप देखें तो सबसे ज्यादा इसी को प्रभाव हो रहा है। सुएज कैनाल अगर आप देखें तो जो जहाज रेड सी से गुजरते थे ये सुएज कैनाल होके जाते थे। सुएज कैनाल होके जब जाते थे तो फ्रीट चार्जेस पे करना पड़ता था, भाड़ा लगता था, टोल है ना, जैसे हम रोड से टोल पार करते हैं तो वैसे ही जब जहाज सुएज कनाल से गुजरते थे तो उनको भी अगर आप देखें तो ट्रांजिट फीस देना पड़ता था। अब जहाज कम हो रहे हैं, इतनी बड़ी बड़ी शिपिंग कंपनीज हैं, जैसा मैंने आपको बताया, उन्होंने कह दिया कि भाई हम तो अब रेड सी से जाएंगे ही नहीं, यानी कि सुएज कैनाल को इस्तेमाल ही नहीं करेंगे, यानी कि इजिप्ट को जो ट्रांजिट फीस मिल रहा था वो मिलना बंद हो जाएगा, जो कि बहुत बड़ा चंक है इजिप्ट के लिए। तो इसके बावजूद भी इजिप्ट कह रहा है कि भाई हम तो तुम्हारे ग्लोबल coalition का हिस्सा नहीं बनेंगे। इसके सिवा अगर आप देखें तो रीजनल पावर इंडिया का बैकयार्ड है ये इलाका, और उसके बावजूद इंडिया मिसिंग है। दोस्तों यहाँ पे ये जो देश है ना, ये सब के सब बहुत ही अगर आप देखें तो ज्यादा पावर प्रोजेक्ट नहीं करते, with exception of France. France यहाँ पे पावर प्रोजेक्ट करता है, इसके सिवा बाकी किसी भी देश की खास यहाँ पे आप देखें तो ज्यादा ज्यादा बिसात नहीं है। यूके भी है लेकिन यूके एंड फ्रांस ही है। तो चाहे तो यहाँ पे दोस्तों यूएस का फिफ्थ फ्लीट लोकेटेड है, आप देख सकते हैं फिफ्थ फ्लीट अकेले सब कुछ मैनेज कर सकता है। तो ये यूएस भी अगर आप देखें ना दोस्तों तो बस और बस एक आई वॉश कर रहा है, दुनिया को दिखाना चाह रहा है कि हम अकेले नहीं हैं, सबके साथ मिल के हौतीज के खिलाफ ऑपरेशन रन कर रहे हैं। तो ये कहीं ना कहीं वो मैसेज देना चाह रहा है और बाकी सबको कहा है बस जुड़ जाओ, नाम दे दो अपना, भले तुम बाद में कुछ मत करना। तो कुछ वैसा लग रहा है। जाहिर सी बात है इस प्रकार की चीजें होंगी तो रिएक्शन भी आएगा। हाउथी डिफेंस मिनिस्टर ने कह दिया है साफ साफ, रेड सी तुम्हारा ग्रेवयार्ड होने वाला है अमरीकियों, आओ यहाँ, तुम्हारे एयरक्राफ्ट कैरियर्स, तुम्हारे डिस्ट्रॉयर्स हम सबको सिंक करने वाले हैं। ये तस्वीर भी दिखाई है, देखो हमारी फौज, तुम सबकी तो बहुत ही बुरा हालत होने वाला है। बहरीन को तो धमकी दे दी है, यहाँ पे छोटा सा देश है दोस्तों बहरीन, बहरीन को तो कह दिया है कि वहां के लोगों को बोला है कि बहरीन में रहने वाले जो सुन्नी हैं, जो शिया हैं, वो सभी के सभी अपने राजा को ओवरथ्रो कर दें। वहां पे आप तख्ता पलट की मांग हो रही है। तो दोस्तों यहाँ पे समझने वाली बात क्या है आपको पहले ये बताता हूं। सबसे पहले अगर आप देखें तो कोई भी रीजनल पावर इस वक्त, फिर वो मिडिल ईस्ट का ही क्यों ना हो, वो इसराइल के साथ साइड नहीं करना चाह रहा ओवर दी पैलेस्टीनियन इशू। बहुत टाइम हो गया है पैलेस्टीन में अगर आप देखें तो जो ह्यूमैनिटेरियन टोल है वो बढ़ता जा रहा है। तो अब सभी देश कह रहे हैं कि भाई इसको खत्म करो, अदरवाइज हमारे जो लोग हैं, जो सऊदी के लोग हैं, जो यूएई के लोग हैं, उनमें कहीं ना कहीं एक कहीं से भी एक आंदोलन ना हो जाए। उनको ये डर है कि देखो हमारा राजा तो इस्लाम के लिए खड़ा नहीं हो रहा, क्योंकि अभी भी वहां पे डीरेडिकलाइजेशन पूरा हुआ नहीं है। एक तबका है जो कि इनको चार्ज कर सकता है, तो इसलिए वो कहीं से भी इसराइल के साथ साइड नहीं करना चाह रहे। नो रीजनल पावर ईरान को भी इस वक्त चैलेंज नहीं करना चाह रहा, क्योंकि अगर आप हाउतीज के साथ खड़े हो रहे हैं तो आप ईरान को चैलेंज कर रहे हैं, क्योंकि वो ईरान का ही प्रॉक्सी है। जैसा मैंने बताया शिया ग्रुपिंग है डायरेक्टली जिसको ईरान सपोर्ट करता है आइडियोलॉजिकली भी, और आर्म्स एम्यूनिशन मटेरियल एंड हर प्रकार से, मटेरियल तरीके से, स्पिरिचुअल तरीके से, जैसे मदद चाहिए वैसे मदद मिलता है। तो ईरान को भी कोई चैलेंज नहीं करना चाह रहा। वहीं पे अगर आप देखें तो यहाँ पे इंडिया को उकसाया भी जा रहा है। आप देख सकते हैं Israeli and American geopolitical thinkers हैं, कह रहे हैं इंडिया को तो और प्रोएक्टिव होना चाहिए मैरीटाइम ट्रेड को सेफगार्ड करने के लिए। 10 नेशन coalition है हाउतीज के खिलाफ Operation Prosperity Guardian में, लेकिन इंडिया नहीं है। प्रोजेक्शन ऑफ पावर तो बहुत आवश्यक है भारत को यदि ग्लोबल एम्बिशन पूरे करने हैं तो। नरेंद्र modi जी ने पीएम नेतन्याहू से ट्वीट में बात किया, उसके खिलाफ, उसके रिस्पॉन्स में इस प्रकार की बातें हो रही हैं। तो इंडिया को एक चूरन दिया जा रहा है, अरे तुम तो ग्लोबल पावर बनना चाहते हो, तुम्हारे बैकयार्ड में ये हो रहा है, तुम क्यों नहीं इसमें जुड़ रहे। तो यहाँ पे इंडियन एंगल क्या है आपको बताता हूं दोस्तों। यहाँ पे बहुत सारे मिडल ईस्टर्न कंट्रीज भी आप देखें तो इनडायरेक्ट सपोर्ट करने वाले हैं, डायरेक्टली कोई भी खुल के इस कोएलिशन का हिस्सा नहीं है, लेकिन कहा जा रहा है बाकी सारे देश इनडायरेक्टली सपोर्ट करने वाले, जो करना है करो, जो सपोर्ट चाहिए हमको बताना, लेकिन हम डायरेक्टली नाम मत डालो यार तुम्हारे इस US led operation prosperity guardian में। इंडिया ने भी कुछ ऐसा ही कहा है। इंडिया की बात अगर आप करें तो इंडिया ने दो डिस्ट्रॉयर ऑलरेडी एडन में लगा भी दिया है। आप देख सकते हैं दिसंबर 19 की ये न्यूज है, हिंदुस्तान टाइम्स में आया है। आईएनएस कोची जो कि डिस्ट्रॉयर है, आईएनएस कोलकाता जो कि गाइडेड मिसाइल स्टील्थ डिस्ट्रॉयर है, ये दोनों के दोनों अगर आप देखें तो एडन के कोस्ट में डिप्लॉय कर दिए गए हैं maritime security anti piracy operations के लिए। तो इंडिया इससे क्या बता रहा है? इंडिया का मैसेज बड़ा क्लियर है। वो कह रहा है कि देखिए freedom of navigation in high seas, उसको लेकर हम कमिटेड हैं। ये चाइना को मैसेज दिया जा रहा है। साउथ चाइना सी में जब हम कहते हैं फ्रीडम ऑफ नेविगेशन, तो ये हम indian ocean में भी अप्लाई कर रहे हैं। तो चाइना ये ना सोचे, कल को ये ना बोले कि अरे आप तो फ्रीडम ऑफ नेविगेशन के लिए तब कहाँ गए थे जब हाउतीज के खिलाफ सब जमा हुए थे, तो बोलेंगे हम तो इंडिपेंडेंटली कर रहे थे वहां पे भाई। दूसरा, इंडिया कह रहा है कि ये हमारा बैकयार्ड है, हमारे पास कैपेबिलिटी भी है, कि हम अकेले यहाँ पर अपने फ्लीट्स को, अपने शिप्स को यहाँ पे डिप्लॉय कर सकते हैं, हमारे डिस्ट्रॉयर अकेले काम कर सकते हैं, हमें आपके साथ कोएलिशन करने की आवश्यकता नहीं है जिसमें यूएस कमांडिंग ऑफिसर के अंदर हमारे शिप्स काम करें, मतलब वो सब हम नहीं करते। इंडिया ने साफ साफ कह दिया कि हम मिलिट्री अलायंस में यकीन नहीं करते, हम अपनी स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी को परस्यू कर रहे हैं और यही मैसेज दिया है। इस वजह से अगर आप देखें तो इंडिया ने बैलेंसिंग किया है बड़ी खूबसूरती से। एक तरफ ईरान भी खुश है, देखो देखो इस Operation Prosperity Guardian में इंडिया यूएस का साथ नहीं दिया। दूसरी तरफ इसराइल भी खुश है, इंडिया ने कह दिया देखो तुम्हारे लिए हम दो जहाज खड़ा कर दिए हैं भाई, तो इसराइल भी खुश है। तो इस प्रकार से अगर आप देखें तो इंडिया ने बड़े ही स्मार्टली इस पूरे इशू को मैनेज किया है। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी, तो लाइक जरूर कीजिएगा। Bharat Samvad हमारा चैनल है, इसको आप जरूर सब्सक्राइब करें, आप लोग इसे प्रेम दें और इस वीडियो को भी ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ अवश्य शेयर करें। उम्मीद करता हूं वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो आप कमेंट में जरूर मुझे बताइएगा।